शिक्षा और संस्कृति की आवाज़ जानी पहचानी उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय आपके लिए लेकर आया है 91.2 एफएम पर बदलते शहर की धड़कन Hello Haldwani. दोस्तों, Hello Haldwani एक सामुदायिक रेडियो है जिसे आप 91.2 मेगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी पर सुन पाते हैं और इस रेडियो को आप तक लेकर आता है उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय। इस रेडियो पर हम समुदाय और समाज की जानकारी के लिए कई तरह के कार्यक्रम लेकर आते हैं। तो वहीं उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय से जुड़े हुए विद्यार्थियों के लिए भी कई तरह की जानकारियाँ और शिक्षण सामग्री हम इस रेडियो पर लेकर आते हैं। तो फ़िलहाल ऐसे ही एक कार्यक्रम के साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के संगीत, नृत्य एवं कला प्रदर्शन विभाग से द्विजेश उपाध्याय और प्रकाश चंद्र आर्या। और इनकी जानकारी का जो आज का विषय है वो है तबला, कि किस तरीके से जो तबले का इतिहास है, ऐतिहासिक पृष्ठभूमि तबले की क्या रही है और तबला जो वाद्य यंत्र है इसका क्या महत्व संगीत में रहा है और वर्तमान में भी जो इसका स्वरूप है, इसका जो योगदान संगीत में है, इस बारे में ये पूरी जानकारी रहने वाली है। तो पेश है आपके लिए ये कार्यक्रम।
नमस्कार, मैं द्विजेश उपाध्याय, संगीत, नृत्य एवं कला प्रदर्शन विभाग, मानविकी विद्या शाखा, उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय और मेरे साथ मेरे साथी प्रकाश जी हैं, वो अपना परिचय देंगे।
नमस्कार, मैं प्रकाश चंद्र आर्या, संगीत नृत्य एवं कला प्रदर्शन विभाग मानविकी विद्या शाखा से।
आज जो हमारा संगीत को लेकर हम कुछ चर्चा करेंगे, कुछ डिस्कशंस हम करना चाह रहे हैं, जिसमें मुख्य रूप से जो हमारे श्रोता हैं वो संगीत के तबला विधा से जो संबंधित हैं, उनके लिए हम लोग कुछ डिस्कस करना चाह रहे हैं, जिनसे उनको तबले से जुड़ी हुई बहुत सी कुछ ऐसी जानकारियाँ हैं जो इंट्रोडक्टरी रूप में जिसको कहा जा सकता है, उससे रिलेटेड है। मुख्य रूप से हम तबला विषय को लेकर बात करेंगे। जैसा कि हम जानते हैं कि संगीत के अंतर्गत मुख्यतः तीन विधाएँ हमारी मानी जाती हैं, गायन, वादन और नृत्य। इन तीनों ही विधाओं में जो तबला वाद्य है वो बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है।
क्योंकि तबला वाद्य जो है गायन, नृत्य तथा आप तंत्री वाद्य ले लीजिए या सुगम संगीत ले लीजिए या लोक संगीत ले लीजिए, इन सभी विधाओं के साथ तबला वाद्य की संगति की जाती है। जिस समय तबला वाद्य का जन्म हुआ उस समय इस वाद्य के जन्म का मुख्य उद्देश्य था इन विधाओं के साथ इसका संगति हेतु प्रयोग किया जाए, परंतु समय के साथ इसका प्रचलन बढ़ने लगा और धीरे धीरे इसका प्रयोग एकल वादन में भी होने लगा।
बिल्कुल सही। तो इस प्रकार से जितने भी हमारे श्रोता सुन रहे हैं उनमें हम ये देखते हैं और वो देखेंगे कि तबला जो वादन है, उसमें दो प्रकार से चीज़ें आ रही हैं। एक मुख्य रूप से उसका संगत करना है, चाहे वो गायन की विधाएँ हों या वादन की हो या नृत्य की हो, और दूसरा है उसका एकल वादन, जिसको हम सोलो वादन भी कहते हैं। अब जब हम संगत की बात कर रहे हैं, जैसे मेरे साथी प्रकाश जी ने कहा कि जब तबले का एक तरह से कहा जाए कि वो एक रूप ले रहा था, क्योंकि तबले का जो इतिहास देखा जाता है वह बहुत पुराना नहीं माना जाता है, लगभग साढ़े तीन सौ, चार सौ वर्ष का उसका इतिहास है। उसके इतिहास के पीछे बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं, बहुत सी ऐसी बातें हैं कि कंफर्म नहीं हो पाता कि तबला मुख्यतः किसने ईजाद किया है। लेकिन ये कहा जाता है कि उस्ताद सिद्धार्थ खान ने उसको मेनली इंट्रोड्यूस किया और उसके बाद उसमें रचनाएँ उन्होंने बनानी शुरू करी। उस समय जब चीज़ें बन रही थी तो वो मुख्यतः संगत के लिए ही थी। काफ़ी बाद में अभी डेढ़ सौ, दो सौ साल पूर्व में जो एकल वादन है, सोलो वादन है, वो प्रचार प्रसार में आना हो।
अब जैसे सर ने बात की कि तबले वाद्य का जन्म तीन चार सौ वर्ष पूर्व का ही माना जाता है तो ऐसा माना जाता है कि सिद्धार्थ खां जो थे वो दिल्ली के रहने वाले थे। दिल्ली के रहने के कारण इन्होंने जो तबले हेतु वादन सामग्री बनाई, इस सभी चीज़ों का निर्माण दिल्ली में ही हुआ। चूँकि सबसे पहले तो संगति करने हेतु ठेके का निर्माण हुआ, तत्पश्चात फिर अभ्यास हेतु बोलों का निर्माण हुआ और इन बोलों के आधार पर फिर घरानों का निर्माण हुआ। मुख्यतः हमारे जो तबला है, इसमें मुख्यतः छह घराने माना जाते हैं, जिसमें दिल्ली घराने को इन सभी घरानों का जनक माना जाता है।
आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन कुछ जो हमारी चर्चाएँ होती हैं संगीत विद्वानों के बीच में, उसमें से जो हमारे छह घराने माने जाते हैं, जिसमें दिल्ली है, लखनऊ है, अजराड़ा है, फर्रुखाबाद है, बनारस है और पंजाब है। पंजाब के जो घराना है वो स्वतंत्र रूप से विकसित माना जाता है, क्योंकि उसमें कहा जाता है कि वो पखावज के द्वारा विकसित हुआ, वहाँ से उस तरह से वो डेवलप हुआ है, तो वो उसको स्वतंत्र घराने के रूप में मानते हैं वहाँ के।
जी जी।
और वो पाँच घराने प्लस एक घराना, इस तरीके से ये चीज़ें जो वर्तमान में प्रचलित हैं वो इस तरीके से है। लेकिन जब हम पूछते हैं या बताते हैं, बच्चे पूछते हैं जो विद्यार्थी हैं, या जब शिक्षक उनको बताते हैं या कहीं भी आप देखेंगे तो मुख्यतः जो घराने बताए जाते हैं वो तबले के छह बताए जाते हैं।
तो सबसे पहले दिल्ली घराना। दिल्ली घराने का जो निर्माण किया वो उस्ताद सिद्धार्थ खां साहब से माना जाता है। उस्ताद सिद्धार्थ खां ने पखावज के बोलों को, चूँकि पहले जब तबला नहीं था तो इससे पहले पखावज का ही प्रयोग होता था गायन की शैलियों के साथ संगत हेतु, परंतु इसके बाद सुगम संगीत आया है और शास्त्रीय संगीत में भी छोटा ख्याल, बड़ा ख्याल, ये विधाएँ जैसे आई हैं, तो इनकी संगति हेतु क्या हुआ, पखावज वाद्य उपयुक्त नहीं माना गया संगति हेतु। तो उस वाद्य के आधार पर जो तबले का निर्माण हुआ, निर्माण के बारे में तो अभी सर ने बताया है कि उसके बारे में कोई ठोस प्रमाण तो हमें मिलते नहीं है, लेकिन दिल्ली घराने ने जो है तबले की वादन सामग्री का निर्माण किया। तो इस आधार पर दस वर्णों का निर्माण हुआ तबले का, जिनके आधार पर फिर इसके और अलग अलग तरह के बोल बने और फिर इसके आधार पर फिर रचनाएँ बनी। इन रचनाओं को अभ्यास हेतु बनाया गया था। मेनली इसका जो अभ्यास के लिए बनी हुई रचना थी वो उस समय कायदा रचना बनी थी। फिर धीरे धीरे कायदे के पश्चात पेशकार बना, उठान बनी। उठान जो है ये बनारस घराने की चीज़ है। दिल्ली घराने में मुखड़े के ज़्यादा प्रयोग होता था। मुखड़ा अर्थात इसे जब आप अपना सोलो वादन प्रारंभ करते हैं तो सर्वप्रथम मुखड़े से ही वादक अपनी रचना प्रारंभ करता है।
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। जैसे जैसे किसी भी चीज़ का विकास होता है, ये हम सभी जानते हैं, तो उसमें बहुत सी चीज़ें जुड़ती हैं और बहुत सी चीज़ें जुड़ने के साथ साथ ही उसका जो विकास क्रम होता है उसमें बहुत सी चीज़ों में एक वो फाइन होती चली जाती हैं। जब हम दिल्ली की बात कर रहे हैं तो दिल्ली के बाद बहुत सी चीज़ें ऐसी रही हैं कि उस घराने में, क्योंकि जब वो शुरुआती दौर था तो उस समय पे बहुत कम चीज़ों का निर्माण किया गया। उसके बाद जैसे जैसे घराने बढ़ते चले गए और उस घराने वो जहाँ स्थापित था उस देश काल परिस्थिति के हिसाब से या किसी की संगत के हिसाब से या जो एकल वादन में भी था तो जो वहाँ के विद्वान रहे हैं, जो उस्ताद लोग रहे थे, तो उन्होंने उस चीज़ को देखा, समझा और उन्हें कुछ जो चीज़ें रचनाएँ डेवलप करी हैं वो एक अलग तरीके से जब डेवलप होना शुरू हुआ तभी दूसरे घराने को मान्यता भी मिली। अब आज जो हम यहाँ पे बात कर रहे हैं मुख्यतः जो एकल वादन के विषय पे बात कर रहे हैं, जो हमारे संगीत में मुख्यतः तबले के विद्यार्थी हैं और जो सुन रहे होंगे श्रोता, उनकी इंट्रोडक्टरी नॉलेज के लिए भी हम बता दें कि उसमें भी एक क्रम होता है। जैसे हर तरीके से हम देखते हैं कि हम कोई एक बुक उठाते हैं या हमारा कोई सिलेबस होता है तो उसमें कुछ चैप्टराइजेशंस होते हैं या उनका एक कोई क्रम होता है कि पहले क्या पढ़ाएँगे, बाद में क्या पढ़ाएँगे। इसी तरीके से जब हम तबला विषय के अंतर्गत बात करते हैं और उसमें भी मुख्य रूप से जब हम एकल वादन, जिसको हम सोलो वादन कहते हैं, उसमें जब हम बात करते हैं तो उसमें मुख्य रूप से जो रचनाएँ आती हैं और जो वर्तमान में अब जो एक उसका एक फॉर्मेट जैसा बन गया है कि जब भी एकल वादन किया जाएगा तो इस तरह से चीज़ें हर जो विद्वान कलाकार है या जो कोई शिष्य बजा रहा है या कोई जो नया सीख रहा है जब वो बजाता है तो वो उस तरीके से ही बजाता है।
अब एकल वादन मुख्यतः अभी सौ वर्ष या डेढ़ सौ वर्ष पूर्व ही ज़्यादा प्रचलन में आया है। एकल वादन से पूर्व हम ये देखते हैं कि तबले की जो तालें हैं, मुख्यतः तबले की तालें बहुत सी हैं जिनकी संख्या असीमित है वैसे तबले की तालें, लेकिन मुख्यतः हम अधिकतर जो सोलो वादन सुनने को देखते हैं वो तीन ताल, झप ताल, एक ताल, आड़ा चार ताल, पंचम सवारी, इन्हीं तालों में ज़्यादा एकल वादन देखने को मिलता है। अब सर्वप्रथम इन तालों की क्या होता है, इन तालों में मात्राएँ निश्चित होती हैं। इन्हीं मात्राओं के अंतर्गत रचनाओं का निर्माण किया जाता है और उन रचनाओं का फिर वादन किया जाता है। सर्वप्रथम मैंने अभी थोड़ी देर पहले बात की थी, जैसे दिल्ली घराने में मुखड़े से प्रारंभ करते हैं। तो मुखड़ा रचना जो है वो ज़्यादा बड़ी रचना नहीं होती है, वो ज़्यादा से ज़्यादा आधा आवर्तन या एक आवर्तन, इस प्रकार से मुखड़ा रचना का निर्माण किया गया और फिर इसका वादन किया जाता है।
अब इसके साथ एक जो हमारे तबले के विद्यार्थी हैं वो लोग थोड़ा सा ये यहाँ पे ध्यान भी रखेंगे कि जब ये चीज़ें चलती हैं तो मुख्यतः आप देखेंगे कि जब तबला का एकल वादन हो रहा है और जैसे मेरे साथी प्रकाश जी ने बताया कि किसी ताल में वो निबद्ध होगा। अब जब किसी ताल में निबद्ध होगा तो साथ में आपको एक संगतकर्ता की ज़रूरत पड़ती है, जिससे वो लहरा जो बजाएगा और वो दिखाता रहेगा, वो ताल को प्रदर्शित करेगा। अब वो जब वो ताल को प्रदर्शित करेगा तो वहाँ पे ये चीज़ें आती हैं कि वो ताल को कैसे प्रदर्शित कर रहा है। अब वो हो सकता है कि वो आपका साथ वो किसी वाद्य जैसे हारमोनियम है, सितार है, वायलिन है या कोई अन्य तंत्री वाद्य सारंगी है, उसके माध्यम से, या कहीं कहीं ऐसा भी देखने को मिलता है कि कुछ जो कलाकार होते हैं अपने साथ संगत के रूप में कुछ गायक भी रहते हैं कि वो गायन कर रहे हैं और वो लहरे के रूप में गायन कर रहे हैं और साथ में जो तबला वादक है वो अपनी रचनाएँ बजाता है।
सारंगी।
और इसमें मुख्यतः जो रचनाएँ होती हैं उनका भी जैसे हमने बताया कि एक क्रम है, जैसे प्रकाश जी ने बताया कि जैसे उठान आया, ये सब चीज़ें आई हैं, तो जैसे संगीत में आप देखते हैं कि लय जो होती है उसके तीन रूप हमें सर्वमान्य है। उसमें है आपका विलंबित है, मध्य है और द्रुत है। तो इसमें जितनी भी चीज़ें आपकी रचनाएँ होती हैं इन तीन लय के अंतर्गत आती हैं। जैसे आपका विलंबित लय में आप बता रहे हैं कि उठान, मुख्यतः उठान, मतलब कोई भी चीज़ हम शुरू करते हैं तो विलंबित से शुरू करते हैं, तो वहाँ पे उठान है, पेशकारा है, कायदा है, ये मुख्यतः उसकी रचनाएँ हैं। और मध्य लय में बताएँगे प्रकाश जी कौन-कौन सी रचनाएँ आती हैं।
मध्य लय में कभी-कभी ये भी देखने को मिलता है कि रचनाकार कुछ कायदे मध्य लय में भी बजाना पसंद करते हैं, तो मध्य लय में कुछ कायदे बजा लेते हैं।
जी।
रेला हो गया, रौ हो गई, ये रचनाएँ भी मध्य लय में बजती हैं। इसके पश्चात फिर द्रुत लय में आपको द्विजेश सर बताएँगे क्या रचनाएँ बजती
द्रुत लय में देखिए जैसे हमारे तबले की रचनाएँ हैं कि उसमें गत बसती हैं, परन बसती हैं, चक्रदार हैं, विभिन्न प्रकार के टुकड़े हैं, तिपल्ली चौपल्ली हैं, ये सब चीज़ें बसती हैं। लेकिन ये कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जैसे हम चीज़ें कहते हैं कि समय, देश, काल, परिस्थिति के हिसाब से चीज़ों में बिल्कुल फिक्स नहीं है। विलंबित में फिक्स रहती हैं, लेकिन मध्य और द्रुत में ये रहता है कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, फ्लेक्सिबिलिटी हमको मिलती है कि जैसे कोई अगर माना टुकड़ा है या गत है या परन है या चक्रदार, कोई भी चीज़ हम बजा रहे हैं तो वो हम मध्य में भी बजा सकते हैं, वो हम द्रुत में भी बजा सकते हैं। वो उस जो रचना है उसकी गति, उसके स्वभाव, जो उसका नेचर है, उसके हिसाब से ये सब चीज़ें होती हैं।
और इसका जो क्रम वैसे जो देखा जाता है कि जैसे आपने उठान बजा ली, या अगर वो दिल्ली घराने का अगर है तो वो मुखड़ा से शुरू करते हैं, फिर उसके बाद पेशकारा आता है और कायदा। ये मुख्यतः जो होती हैं वो आपकी विलंबित लय की रचनाएँ होती हैं। और जैसे कि आपने मध्य में बताया कि वो कुछ कायदे जैसे हैं कि जो कुछ आपके जो ताले हैं, जो कम मात्रा की ताले हैं, उसमें वो चीज़ें जब बजाते हैं कायदा जैसी चीज़, तो कहीं कहीं देखने को मिलता है कि वो उसको मध्य लय के रूप में वो दिखती हैं कि ताल मध्य लय का रूप ले रही है, तो उसमें वो कायदे <clears throat> भी बजाते हैं। और उसके बाद रेला है, रौ है, ये सब चीज़ें मध्य लय में आती हैं। और कहीं कहीं तो ऐसा होता है कि विलंबित के बाद जितनी भी चीज़ें बजाई जाती हैं, जो अभी हमने अभी पूर्व में बताया, वो सारी चीज़ें वो मध्य लय में ही उसका वादन कर लेते हैं, वो द्रुत लय में जाते ही नहीं। ये डिपेंड करता है उस कलाकार के ऊपर, वो जिस तरह से सीख रहा है। लेकिन प्रकाश जी, आजकल देखने में आता है कि जैसे ये बहुत होता है कि मैं किसी घराने से सीखा हूँ, लेकिन आज ये देखने में आ रहा है कि जो भी शिष्य है या गुरु है वो भी अपने विद्यार्थी को, अपने शिष्य को अलग अलग घराने की चीजें सिखा रहा है।
हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये कोई सेट पैटर्न वैसा नहीं है कि उठान दिल्ली वाला है तो उठान नहीं बजा रहा।
हम्म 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 हम्म।
आज का जो है वो चीजें ऐसी है। आप इस पे थोड़ा सा वो बात कर सकते
नहीं सर ये जैसे आपने ये बहुत बढ़िया बात कही है अभी। जैसे हम पहले के जो तबला वादक तबला सीखते थे, वहाँ पे एक कुछ बंधन भी थे गुरु के साथ। जैसे अब मैं दिल्ली घराना सीख रहा हूँ, सपोज मैं दिल्ली सीख रहा हूँ या अजराड़ा सीख रहा हूँ, तो गुरु के द्वारा मुझे ये निर्देश दिए जाते थे कि आपको इसी घराने में ही अपनी प्रस्तुति रखनी है और आपको यही घराना सीखना है। परंतु वर्तमान समय में ये बिल्कुल भी ऐसा नहीं रह गया है। वर्तमान समय में आप हर एक घराने से जो आपको अच्छी चीज़ लग रही है आप उसको उठा के बजा सकते हैं। लेकिन सर इसमें भी मुझे एक चीज़, मैं किसी का इंटरव्यू अभी देख रहा था तो मुझे उसमें ये चीज़ देखने आई थी कि लोग बजा तो रहे हैं लेकिन वो सफाई और वो बोलों का जो वजन है वो चीज़ अब वैसा देखने को नहीं मिल पा रहा है।
वो आप सही कह रहे हैं, क्योंकि कुछ चीज़ें अब ऐसी हैं कि जो भी एक विद्यार्थी है, क्योंकि सभी विद्यार्थी ही हैं, तो वो किसी भी घराने को जब बजा रहे हैं, पहले की शिक्षा और अभी की शिक्षा में बहुत अंतर आ गया है कि विद्यार्थी सोचते हैं कि हम सारे घराने बजा लें एक साथ, लेकिन ऐसा ये संभव नहीं होता है।
बिल्कुल।
तभी पहले एक कहावत भी कही जाती है कि एक साधे सब सधे, कि जब आप पहले एक घराने की सारी चीज़ों को, जो मेन मेन जो उसकी बेसिक चीज़ें हैं, जब आप उनको सीख लेते हैं, तब अगर आप दूसरा घराना सीखते हैं तो वो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है, और आपका उसमें जब आप हाथ आपका सज जाता है तो आप दूसरा घराना भी आसानी से पकड़ सकते हैं। लेकिन आजकल जो समय है, समय का जो अभाव है, उसको देखते हुए जब विद्यार्थी सीख रहा है, सिखाने वाले सिखा रहे हैं, वो अलग अलग घरानों की चीज़ें सिखा तो रहे हैं, लेकिन वो जब प्रेजेंट होती हैं तो उस तरह से प्रेजेंट नहीं होती हैं। ये थोड़ा सा हमें ही देखना है, विद्यार्थी को भी देखना है, शिक्षक को भी देखना है। और एक इसमें महत्वपूर्ण बात मैं ये भी कहना चाह रहा हूँ कि जब हम एकल वादन कर रहे हैं तो एकल वादन भी दो प्रकार से हो रहा है। ये जितने भी हमारे संगीत के श्रोता हैं, मुख्यतः तबले के, उनको ध्यान रखना है कि जब भी आप सीख रहे हैं कहीं पर भी, तो दो तरीके से आप एकल वादन कर रहे हैं।
एक एकल वादन में ऐसा होता है जहाँ भी आप कुछ पढ़ाई कर रहे हैं संगीत की, उसमें आपकी प्रयोगात्मक परीक्षा है, जहाँ पे आपका एकल वादन के रूप में आपने जो भी सीखा है आप वो प्रस्तुत करते हैं, आपका प्रैक्टिकल एग्जाम होता है, प्रयोगात्मक परीक्षा, और दूसरा होता है एक संगीत कार्यक्रम। तो इनमें भी एक डिफरेंस है जो मैं चाहूँगा कि हमारे प्रकाश जी शेयर करें उस चीज़
अगर हम इसे इस प्रकार से कह दें कि एक सफल एकल वादन और एक मतलब वृहद एकल वादन। अब सफल में भी अब आप उसको प्रेजेंट किस प्रकार कर रहे हैं? एक तो आप डेढ़ घंटा बजा रहे हैं सोलो वादन, आप डेढ़ घंटा कर रहे हैं, लेकिन उसमें वो पैटर्न ही नहीं है जिसकी हम अभी बात कर रहे थे, उठान मुखड़ा इस तर, इस प्रकार से।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
और एक है कि आप उसे दस मिनट में प्रेजेंट कर रहे हैं और उसमें आप सब चीजें दिखा दे रहे हैं, उठान के बाद पेशकार, कायदा, रेला, फिर गत, परन टुकड़े, इस प्रकार से। तो उसे हम एक सफल एकल वादन कह सकते हैं सर।
देखिए, जितना भी हमने अपने गुरु लोगों से सीखा है, हमने भी ये चीज़ें देखी, समझी, और जितना भी मेरा टीचिंग एक्सपीरियंस रहा है उसके हिसाब से दो चीज़ें हैं कि क्योंकि जब आप प्रयोगात्मक परीक्षा में जा रहे हैं और आप अपने को प्रस्तुत कर रहे हैं, वहाँ पे आप कोई भी ताल बजा रहे हैं, तो जो पैटर्न है उसमें जो बंदिशें होती हैं, जो रचनाएं होती हैं, उनमें एक लिमिटेशंस होती हैं कि आपको किस तरीके से उसको प्रेजेंट करना है। जैसे कि हम किसी ताल में तिहाई की बात कर रहे हैं कि हमने उसमें तिहाई बजाई, कि हमने कोई कायदा बजाया, उसके पलटे बजाए और हमने तिहाई बजाई, तो तिहाई फॉर एग्जांपल 16 मात्रा की हम तिहाई बजा रहे हैं। तो प्रयोगात्मक परीक्षा में जितने भी हमारे विद्यार्थी परीक्षाएं देंगे उस समय ये ध्यान रखने योग्य चीज़ है कि वो 16 मात्रा की ही तिहाई बजाएं। इसी चीज़ को हम जब संगीत कार्यक्रमों के माध्यम से अपने को प्रस्तुत कर रहे हैं, उसमें हम अपने को प्रस्तुत कर रहे हैं, किसी ताल को प्रस्तुत कर रहे हैं, तो जब हम रचनाएं बजा रहे होते हैं तो वो 16 की 32 भी हो सकती है कि हमने कोई तिहाई का एक ऐसा पैटर्न दिखाया कि वो 32 मात्रा में जा रही होगी, वो तीन ताल की, लेकिन 32 मात्रा में वो जा रही होगी, वो दो आवर्तनों में उसकी आएगी। तो इन छोटी छोटी चीजों का भी हमें एकल वादन के समय ध्यान देना है। इसके साथ ही एकल वादन में जो ये चीजें हमने आपको रचनाएं बताई हैं, इनका क्रम विलंबित को छोड़ के मध्य में आगे पीछे हो सकता है। क्यों प्रकाश जी?
बिल्कुल बिल्कुल।
कि लेकिन विलंबित में इसका जो क्रम होता है उठान या मुखड़े से जो शुरू होता है, पेशकारा और कायदा, इसके बाद ये जितना भी क्रम है इसमें कोई बहुत ऐसा नहीं है, हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि इसके बाद इसको बजाना ही है, ऐसा नहीं है। थोड़ा सा जैसे अगर हम कोई परन से पहले गत या गत से पहले परन या चक्करदार टुकड़ा या टुकड़े से पहले हम गत को बजा सकते हैं, ऐसा कोई वो नहीं है। हर एक अपना जो कलाकार है वो उसको जिस हिसाब से वो सीखता है या जो भी उसको गुरु सिखा रहा है वो उस तरीके से चीज़ों को प्रेजेंट करता है। बाद में जब वो एक सफल कलाकार के रूप में ये आगे बढ़ता है या वो चीज़ों को थोड़ा बहुत आगे पीछे कर सकता है। मेन चीज़ें हैं आपकी बोलों की निकासी है और जिस घराने की आप जो चीज़ बजा रहे हैं उसमें उतनी सफाई होनी चाहिए, उतना ही आपका अभ्यास होना चाहिए और वो जिस तरीके से प्रेजेंट की जानी है उस तरीके से प्रेजेंट होनी चाहिए। क्यों प्रकाश जी?
बिल्कुल बिल्कुल सर।
लास्ट में अब इतना ही कहेंगे कि आप जितने भी हमारे विद्यार्थी तबले के आज इस रेडियो के माध्यम से हमें सुन रहे हैं, उनसे यही आशा करते हैं कि वो अपने रियाज पे ज़्यादा ध्यान देंगे, अपने अभ्यास पे ज़्यादा ध्यान देंगे, तभी एक सफल सोलो वादन आप कर सकते हैं।
बहुत सही बात कही है आपने, अभ्यास ही बहुत ज़रूरी है। कहा भी जाता है, करत करत अभ्यास के जड़मत हो सुजान, रस्सी आवत जात पर शिल्प पर पड़त निशान। तो आप जितना रियाज करेंगे, जितना आप अभ्यास करेंगे, उतना ही आपको चीज़ें समझ में भी आएंगी।
बिल्कुल।
और इन्हीं शब्दों के साथ मैं द्विजेश उपाध्याय 91.2 एफएम Hello Haldwani की तरफ से आपका धन्यवाद करता हूं कि आपने इतने अच्छे तरीके से हम लोगों को सुना और आपको हम ऐसे ही संगीत और तबले के विषय में विभिन्न जो पहलू होते हैं उसके बारे में हम जो जानकारियां हैं वो साझा करेंगे और उन पे चर्चाएं करते रहेंगे। प्रकाश जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। और मैं आशा करता हूँ जो आज हमने एकल वादन के विषय में आप लोगों को जानकारी दी है उसके बारे में आप थोड़ा बहुत जितना हमने बताया है उसके विषय में थोड़ा बहुत तो आप जान गए होंगे।
जी बिल्कुल।
बाकी आगे हम इस विषय पर और चर्चा करेंगे और अभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
जी।